बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। थोड़ा एक दफ़ा हेलो हाय करें ताकि मुझे पता चले कि आप सुन रहे हैं, मुझे सुन रहे हैं? ओके ओके ओके, चलो तो स्टार्ट करते हैं। आ, हम मैं आपके साथ स्क्रीन शेयर करता हूँ, फिर कंफर्म कर लेना कि स्क्रीन आपको नज़र आ रहा है, ठीक है? स्क्रीन नज़र आ रहा है? हेलो, ओके ओके। तो सबसे पहले आ, क्योंकि मुझे पता है कि आपके ज़्यादा जो आप स्टूडेंट हैं ना, ये किसी न किसी तरीके से आपने यूएस में या किसी और जगह में काम किया है, पर्टिकुलरली यूएस में, क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ हुआ एक दो महीने। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आप दिमाग से अपने फार्मूले पूरा निकालें, ठीक है? आपने वो साइड पे रखने और आपके जो भी क्वेश्चन होगा हम हम लेंगे लाजिम, ठीक है? लेकिन जो मैं आपको बता रहा हूँ उसने आपने उसको जहन में रखना है, ठीक है? क्योंकि इस सेशन को या हमने जो कम्युनिटी बनाई या कोर्स शुरू किया उसके पीछे सिर्फ आपको कोर्स पढ़ाना नहीं है, उसके पीछे हमारा कुछ और भी मकासद हैं। हम कहते हैं कि एक अच्छा कम्युनिटी बने, लॉजिक के बुनियाद पर चीज़ों को सही तरीके से समझे जिस तरह हम समझना समझाना चाहते हैं, ताकि लॉन्ग टर्म भी आप हमारे साथ किसी न किसी काम में इन्वॉल्व हो, ठीक है? तो आपने जो भी यूएस के लिए सीखा है, किस एकेडमी से सीखा है, क्वेश्चन आंसर के सेशन में मेरे से आप पूछ सकते हैं, कोई बात नहीं है, लेकिन आ, इसके साथ मिक्स नहीं करना है। मतलब आप ऐसा नहीं बोलना है कि हाँ हमने तो ऐसा उधर सीखा था तो आ, बस मुश्किल नहीं है, हो जाएगा। नहीं, जो मैं बता रहा हूँ उसको अपने जहन से और सही तरीके से दिमाग में रखना है, ठीक है? पेन और नोटबुक आपके साथ होगा तो जो भी कोई important बात होगा तो साथ रख आपने लिखना है, ठीक है, साथ, क्योंकि आपको फिर काम आएगा। ये लेक्चर हम रिकॉर्ड भी कर रहे हैं, आपके साथ शेयर भी करेंगे, कोई इशू नहीं है, लेकिन फिर भी आ, अपने जहन में चीज़ें रखें, ठीक है?
सबसे पहले हाँ, पहले इंट्रोडक्शन क्लास में ये हमने थोड़ा पढ़ा भी था, लेकिन हम इन चीज़ों को इन डेप्थ में देखेंगे अभी, ठीक है, और साथ साथ प्रैक्टिकल हम करेंगे, सही है कि Amazon को हमने क्यों सेलेक्ट किया सीखने के लिए, क्योंकि बहुत सारे और भी ई कॉमर्स के प्लेटफॉर्म है, ठीक है, जिस पे हम बिज़नेस कर सकते हैं। और अभी UAE में क्यों हम उसके ऊपर स्टडी करते हैं और जब हम ये सीखेंगे तो हमको क्या मिलेगा। देखो ये फंडामेंटल्स है बिल्कुल। अगर आप कुछ भी करना चाहते हो, कुछ भी सीखना चाहते हो, अगर आपको उसका रिजल्ट का पता नहीं है, आपको अपना ऑब्जेक्टिव गोल का पता नहीं है, तो वो सीखना फजूल है, ठीक है। तो हम Amazon को एक बड़ा प्लेटफॉर्म है, एक स्ट्रीम लाइन हुआ है, ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन उसमें नहीं है, इजीली आप उसमें एक्सेस हो सकते हो और दुनिया में सबसे बड़ा ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है, ठीक है। इसलिए हम Amazon की तरफ आते हैं, इसमें ज़्यादा रिक्वायरमेंट अभी नहीं। और UAE के अंदर अगर हम देख लें तो ये बहुत ही और भी अच्छा ऑप्शन ये है कि अभी इनका मंथली सब्सक्रिप्शन भी नहीं है, ठीक है। आप बस सिर्फ अकाउंट बनाएं, आपका इंडिविजुअल अकाउंट भी ऑलमोस्ट प्रोफेशनल अकाउंट कंसिडर होता है, ठीक है। तो बग़ैर मंथली सब्सक्रिप्शन के आप इसके ऊपर काम कर सकते हो। अभी जब Amazon आप सीखे तो आपके साथ दो रास्ते या दो चॉइसेस रहते हैं। एक चॉइस ये है कि आपके साथ इन्वेस्टमेंट होगा और अपना स्टोर ख़ुद बिल्ड करें, ठीक है, अपना बिजनेस ख़ुद बनाएं। ये इसका पहला ऑब्जेक्टिव, अगर आपके साथ इन्वेस्टमेंट है तो। अगर आपके साथ इन्वेस्टमेंट नहीं है तो दूसरा रास्ता ये है कि आप बहुत सारा लोगों को आ, जो अपना स्किल जो है ना ऑफ़र कर सकते हो, उनके लिए काम कर सकते हो। क्योंकि तकरीबन पाकिस्तान में चूँकि आप लोगों का एक्सपीरियंस नहीं रहता है, क्योंकि वहाँ अभी Amazon का एग्जिस्टेंस नहीं है, लेकिन यहाँ कोई भी आप लोकल शॉप में जाओ, ग्रोसरी में, किसी मतलब मुख्तलिफ़ किस्म के कैटेगरी के फ़िज़िकल शॉप में जाओ तो उनको ज़्यादा लोगों ने अकाउंट बनाए भी है और ज़्यादा लोगों को अकाउंट चाहिए भी कि हमारे लिए अकाउंट बनाए, हमारा सर्विसेज प्रोडक्ट जो भी है आप उस पर Amazon के ऊपर ऑफ़र करें, ठीक है। तो उन, उन वो लोग इधर लोग कम है स्किल के कि उनको ऑफ़र दें। और यहाँ चूँकि ज़्यादा जो यहाँ लोग रह रहे हैं वो एक्सपेंसिव पड़ते हैं बिजनेसमैन लोगों के लिए कि वो उनके लिए काम करे। तो जो बाहर के लोग हैं, मतलब आप पाकिस्तान में हैं तो अगर हमको बी टू बी एक काम आता है तो हम आप में से किसी स्टूडेंट को वो दे सकते हैं कि इस आ, ये हमारा क्लाइंट है, इसके हंड्रेड या टू हंड्रेड लिस्टिंग है, उसके Amazon उसके ऊपर आप लिस्टिंग करें। वो वन टू वीक्स का आ, काम होता है और उसमें अच्छा खासा आप कमा सकते हैं, मतलब इस तरह इसको आप ऑफ़र दे सकते हैं। तो उसी तरीके से आप पैसे साथ सेव करते रहोगे और फिर जब आपका पता चले कि मेरा अभी इन्वेस्टमेंट इनफ है तो आप अपना बिजनेस फिर खुद बना सकते हो, ठीक है। और इसमें बहुत सारे हैं स्किल हम सीखेंगे, वो स्किल बहुत ज़रूरी है, ठीक है।
अभी हम बिल्कुल आ, सरे से अगर बात करें तो Amazon अकाउंट क्रिएशन की बात आती है, ठीक है। पाकिस्तान में आप लोगों को आ, ये इशू अभी रह रहा है कि अकाउंट नहीं बनते हैं, उसके ज़्यादा जो है ना प्रॉब्लम रहते हैं। उसकी बुनियादी वजह ये कि आप जो मैंने अभी समझाऊँ एक दो महीने में कि आप लोग ख़ुद करने की कोशिश करते हैं और आपको उसका पता नहीं होता कि उसको कैसे करना है, ठीक है, आप गलती कर देते हो। अच्छा, इसके लिए हमारे साथ ग्रुप में मैंने मेंशन भी किया था, हमारा टीम का आदमी है जो कि हमारे साथ एक किस्म हेल्प करता है, हमारे साथ उसके ताल्लुकात पुराने हैं, लेकिन मैंने उनको रिक्वेस्ट किया था कि हमारे स्टूडेंट आएँ, आपको मैं रेफ़र करूँगा तो आप काइंडली उनका हेल्प करें, क्योंकि वो जानता है इसको, आपको प्रॉपरली अकाउंट प्रॉपर तरीके से क्रिएट करेगा, आपको ये इशू नहीं रहेंगे जो आपने फेस किए और ग्रुप में मेंशन किए, ठीक है। तो ग्रुप तो आपको वहाँ से वो क्रिएट सॉरी अकाउंट तो आपको वहाँ से वो क्रिएट कर देगा, ठीक है। यहाँ तक तो बात कंप्लीट हो जाएगा। अगर यहाँ आपके साथ यूएई में कोई है, आ, कोई आपका कज़न है, कोई रिश्तेदार है, दोस्त है, तो आप मेरा उसके साथ कांटेक्ट करें, मेरा नंबर दें, मेरे साथ राब्ता करें, मैं उनको ऑफिस में बुलाऊंगा, उसका अकाउंट बनाने का जितना मेरे से हो सकता है वो मैं करूँगा, ठीक है। उसका अकाउंट क्रिएट करूँगा, एक्सेस आपको बाद में दें, आप उसके साथ ऊपर उस पर काम करें, ठीक है। इंडिविजुअल होता है, प्रोफेशनल अकाउंट दो होते हैं। इंडिविजुअल में आपको एक्सेस थोड़ा कम होती है, इन्वेंट्री आइटम आप कम बेच सकते हो, प्रोफेशनल में बहुत सारी चीज़ें आपको एक्स्ट्रा मिल जाती है। लेकिन अभी सो फार यूएई में आपका अकाउंट प्रोफेशनल ही होता है तो आपको ज़्यादा चीज़ें मिल सकती हैं, ठीक है। अभी हम जाएंगे इसके मॉडल के ऊपर, कौन से कौन से मॉडल Amazon में काम करते हैं, ठीक है। प्रैक्टिकल की तरफ जाएंगे, आप बोलेंगे कि सर ये तो थ्योरी है, लेकिन अभी आ, मैं कहता हूँ कि आपका जहन बन जाए, ठीक है। Amazon के अंदर तीन मॉडल है एक्चुअली। एक मैंने मेंशन नहीं किया ड्रॉप शिपिंग, जो कि मैं इसको बहुत ज़्यादा नफरत करता हूँ और अच्छा मॉडल नहीं है मेरे नज़र में, पार्टिकुलरली यूएई में तो बिल्कुल नहीं है, ठीक है, क्योंकि यहाँ चीज़ें इतना स्ट्रीमलाइन और सिस्टम में नहीं है जितना वेस्टर्न में है। मतलब सप्लायर, एक ऑथेंटिक सप्लायर उधर आपको मिल सकता है, क्योंकि ड्रॉप शिपिंग में हम क्या कहते हैं, आ, ये बात थोड़ा मैं एक्सप्लेन करूँ, हो सकते हैं नए स्टूडेंट इसमें बैठे होंगे जिनको बिल्कुल पता नहीं है। तो ड्रॉप शिपिंग ऐसा होता है कि आप अकाउंट बनाते हैं और किसी सप्लायर से अपना एक अलग अकाउंट खोलते हैं और उससे आप एग्रीमेंट करते हो कि आपके जितने प्रोडक्ट है वो मैं अपने अकाउंट पे लिस्ट करता हूँ, पूरे या थोड़े जितने भी आप उनके साथ एग्रीमेंट करते हो। जब भी मुझे Amazon पे ऑर्डर आए तो काइंडली आप मेरे बिहाफ पे उसको कस्टमर को डिलीवर करें, ठीक है। इसको ड्रॉप शिपिंग कहते हैं। एक होता है प्राइवेट लेबल।
प्राइवेट लेबल क्या होता है कि आपका अपना एक प्रोडक्ट है, ठीक है, आपको मिला है जेनेरिक प्रोडक्ट से, होलसेल से, या आपके दिमाग में एक आया है कि ये प्रोडक्ट लोगों की ज़रूरत किसी के हेल्प कर सकता है और मैं अगर इसको सेल करना चाहूँ तो ये चल जाएगा। आप अपने ब्रांड और अपने नाम के ब्रांडिंग करके उसको बेचते हो, उसको प्राइवेट लेबल कहते हैं, प्राइवेट लेबल मॉडल कहते हैं जो Amazon पे काम करता है, ठीक है। इसी टाइम ए न्यू सेलर के लिए कभी भी मैं आ, ये नहीं सजेस्ट करूँगा कि वो प्राइवेट लेबल के बारे में सोचे ही, क्योंकि प्राइवेट लेबल के लिए प्रोडक्ट ढूंढना इतना इजी नहीं है। जब तक आप होल सेल के अंदर काम नहीं करोगे, अभी होल सेल में डिस्कस भी कर लूँगा आपके साथ, तो आपको प्रोडक्ट का आइडिया ही नहीं आता है मार्केट में किस तरह के प्रोडक्ट चलते हैं, मुख्तलिफ आप प्रोडक्ट का एक्सपीरियंस हो जाएगा, तभी आप प्राइवेट लेबल के बाद आ, के बारे में सोच सकते हो, ठीक है। तो अभी हम होल सेल के बारे में, होल सेल जो मॉडल है उसके बारे में थोड़ा बात करते हैं। होल सेल क्या है? किसी और की प्रोडक्ट को Amazon के ऊपर बेचना, रीसेल करना, इसका होल सेल, ठीक है। इसके अंदर आप दो किस्म के प्रोडक्ट बेच सकते हो, एक जेनेरिक जो कि मैंने मेंशन किया यहाँ, और एक है ब्रांडेड प्रोडक्ट, ठीक है। जेनेरिक वो प्रोडक्ट होते हैं जिसका कोई ब्रांड नहीं होता, इसको वाइट लेबल प्रोडक्ट भी कहते हैं, ठीक है, मतलब वाइट है, उसका कोई प्रोडक्ट नेम नहीं है। एक ब्रांडेड है कि बड़े ब्रांड भी हो सकते हैं, छोटे ब्रांड भी हो सकते हैं, ब्रांड is brand. आपने अपना नाम पे एक प्रोडक्ट बनाया, वो भी एक ब्रांड है, ठीक है। तो किसी और का ब्रांड भी बेच सकते हैं उससे अप्रूवल लेकर, उससे परमिशन लेने के बाद जो ब्रांड ओनर होते हैं उनसे आप परमिशन लेते हो, उससे इनवॉइस लेते हो और फिर आप उसको बेच सकते हो, ठीक है। अभी हम ये जब दो प्रोडक्ट आप इन दो कैटेगरी में काम करते हैं तो यहाँ से आपको एक एक्सपीरियंस हो जाता है प्रोडक्ट के कैटेगरी से, और उसके बाद आप हो, आपके साथ इन्वेस्टमेंट भी हो तो आप प्लान कर सकते हो कि आ, क्योंकि होल सेल में आपका मार्जिन कम रहता है बनिस्बत प्राइवेट लेबल में, लेकिन प्राइवेट लेबल के लिए आपका इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा चाहिए, आपको मेहनत भी ज़्यादा चाहिए, तीन चार पाँच महीने लगते हैं इसको रैंक करने में, अच्छा आपको रिज़ल्ट आउटपुट देने के लिए। तो स्टार्ट में हम होलसेल में ही काम करते हैं, ठीक है। अभी जब आप डिसाइड करते हैं, और इसी वक्त आपने ये जहन में रखना है कि हम जेनेरिक प्रोडक्ट के ऊपर ही बात करेंगे, ठीक है। इसके पीछे मैं आपको एक लॉजिक समझाना चाहता हूँ UAE के लिए, ठीक है। UAE में आप यहाँ पूरा सब कॉन्टेंट के ज़्यादा लोग रहते हैं, ठीक है। ये एश जो हमारे इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश के, ठीक है, जो कि इतने ज़्यादा अमीर नहीं है जो कि बहुत सारा ब्रांडेड चीज़ें लें, ठीक है। इसका जेनेरिक प्रोडक्ट का इधर बहुत स्कोप है, ठीक है। मतलब इसको आप ऐसा ना ले कि मतलब मैं स्टूडेंट से अक्सर जब बात करता हूँ इस लाइट सा ले लेते हैं कि जेनेरिक ही प्रोडक्ट है, तो ऐसा नहीं है। जेनेरिक के अंदर बहुत ही ज़्यादा स्कोप है, ऐसा नहीं है कि ये कोई आ, मतलब आप उसको लाइट ना लें। यहाँ ऐसे ऐसे अकाउंट है कि वो मंथली फिफ्टी थाउजेंड, फोर्टी थाउजेंड और इससे ज़्यादा भी सेल करते हैं, ठीक है। अभी हमारी बात आती है इस प्रोडक्ट को आ, कैसे हम हंट करेंगे, ठीक है। इससे पहले मैं एक बात आपको समझाना चाहता हूँ। आप लोगों को जो मैंने ऑब्ज़र्व किया, मेरे इस बातों को माइंड नहीं करो, लेकिन जितना मैंने आप लोगों के साथ ग्रुप में डिस्कशन करता हूँ, चीज़ें एक्सचेंज करता हूँ, आइडिया एक्सचेंज करता हूँ, मुझे कुछ चीज़ों का पता चलता है, तो इसलिए मैं आपको बताता हूँ। चीज़ों को बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड समझने की कोशिश करो, अपने आप को कॉम्प्लिकेटेड तरह नहीं सोचो, ठीक है। Amazon एक बिज़नेस है, आपने सस्ती चीज़ें लेनी है और महंगे बेचनी है, जिसमें आपको प्रॉफिट होगा। जिस तरह फिजिकल बिजनेस हम करते हैं, कोई अपने लिए दुकान खोलता है, कोशिश करता है कि उसको जो प्रोडक्ट है वो कम से कम कीमत में उसको मिले और ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट पे उस पैसों पे उसको बेचे ताकि उसको अच्छा खासा मार्जिन। इस तरह सिंपल इस तरह है, बस बस अंदर जो टेक्निकल चीज़ें हैं जो Amazon हमसे डिमांड करता है, जिस तरह फिज़िकल शॉप में हमारे कुछ कवानीन होते हैं, कम्युनिटीज़ होती है हमारे सिटी के होते हैं ना जो कारोबारी है उनके कम्युनिटी होती है, तो उस हिसाब से वो एक दूसरे का ख्याल रखते हैं कि यार आपने बिज़नेस खोलना है तो इस चीज़ का ख्याल रखना है, इस तरह करना है तो ऐसा करना है। इस तरह Amazon के अंदर भी कुछ रूल्स रेगुलेशन है और कुछ टेक्निकल चीज़ें हैं ताकि और जो लोग हैं जिस तरह वो सेल करते हैं ताकि आप सिस्टम में चले। लेकिन उनका फार्मूला या जनरल सिस्टम मतलब वो ये है कि आपने सस्ती चीज़ें लेकर महंगी बेचनी है ताकि हमको फ़ायदा हो, ठीक है। तो उससे ज़्यादा आपने आपने आपको वो मुश्किल में नहीं डालना है, ठीक है। अभी हम जेनेरिक प्रोडक्ट के ऊपर क्यों बात कर रहे हैं, क्योंकि इस वक्त आप सब के साथ इन्वेस्टमेंट कम होगा, ठीक है। तो आप ब्रांड के लिए जब आप जाते हो तो आपका एक पोर्टफोलियो होना चाहिए, आपके साथ इन्वेस्टमेंट बहुत चाहिए, क्योंकि ब्रांड का एक एम ओ क्यू होता है, मिनिमम क्वांटिटी होता है। जब आप उसको बोलते हैं कि मुझे अपना प्रोडक्ट का इनवॉइस दो तो वो आपको या अप्रूवल दो तो वो आपको बोलेगा कि आपने मिनिमम 500 यूनिट, या हमने यहाँ एक परफ्यूम के ब्रांड से बात किया अपने लिए तो उन्होंने बोला कि you should at least order 2500 units, आपने इतने ऑर्डर देने हैं तभी आपको अप्रूवल देगा, ठीक है। तो इतना तो आप नहीं कर सकते ना। बाकी इसके वेबसाइट आपका होना चाहिए या कंपनी छोटे मोटे चीज़ें वो इतना मैटर नहीं करता, लेकिन मेन है इन्वेस्टमेंट। अगर आपके साथ इन्वेस्टमेंट है तो बाकी चीज़ें सारी हो जाती है, ठीक है। अभी इस जेनेरिक प्रोडक्ट को इसका इसके अंदर रिसर्च करना है, हंटिंग करना है। अभी हम प्रैक्टिकल की तरफ आते हैं, ठीक है, कि हमने जब हम हंटिंग करेंगे तो हमको हम किस तरह हंटिंग करेंगे, ठीक है। मैं रिपीट करता हूँ कि आपने यूएस में कुछ भी सीखा है, जो भी टूल्स इस्तेमाल किए हैं, जो भी तरीका है, उसको साइट पे रखो, ठीक है। आप ऐसा सोचो कि मैं पहली दफ़ा सीख रहा हूँ कि प्रोडक्ट हंटिंग क्या होता है, क्योंकि ये जो मैं आपको जो भी पढ़ा रहा हूँ ये मैंने खुद, क्योंकि मैं बिज़नेस करता हूँ यहाँ Amazon के ऊपर भी, नून के ऊपर भी, सोशल मीडिया के ऊपर, ये कुछ मैंने सीखे थे अब प्रीवियस जहाँ जब मैं सीख रहा था, और कुछ मेरे पर्सनल जो मेरे एक्सपीरियंस से कुछ चीज़ें गुजरी वो मैंने आप यहाँ नोट की है ताकि आपको सिखाऊं उस तरह, ठीक है। तो प्रोडक्ट हंटिंग अब हम स्टार्ट करेंगे, तो पहले हम कुछ एक्सटेंशन डाउनलोड करेंगे। आप में से ज़्यादा लोगों के साथ होगा भी और किसी का साथ नहीं है तो मैं आपको दिखाऊंगा भी। या Amazon प्रोडक्ट हंटिंग क्या होता है इसके ऊपर बात करेंगे। Main criteria for Amazon product hunting वो डिस्कस करेंगे, टाइप ऑफ प्रोडक्ट हंटिंग और how to create product hunting sheet, purpose of product hunting sheet. ये हमारा मेन आज क्लास का हिस्सा होगा, ठीक है। आखिर मैं आपको बताऊंगा जो आपको होमवर्क दूंगा, लेकिन अभी हम वन बाय वन इससे निकलेंगे। अभी ये दो आपने एक्सटेंशन डाउनलोड करने, ठीक है। ये आपके साथ होंगे भी नहीं है तो मैं आपके साथ प्रैक्टिकल दिखाऊंगा कि आप इसके वजह फ़ायदा नुकसान क्या है, मतलब हमको किधर हेल्प करता है, हमको क्यों चाहिए। तो मैं आपको ये थोड़ा सा बता दूं। मैं यहाँ आया हूँ एक नए टैब में और मैं Amazon dot A E को खोलता हूँ, ठीक है। और मैं यहाँ कुछ प्रोडक्ट लेट सपोज टॉयज़ मैं देखता हूँ, ठीक है। कोई टॉयज़ को सर्च करता हूँ तो मुझे आ, लाजिम इसका अभी बी एस आर वगैरह, अगर इसको थोड़ा मैं पीछे दोबारा जाऊँ, अगर हम इधर देखें, आ, ये मेन क्राइटेरिया है, ठीक है। जब भी आप हंटिंग करते हैं तो आपको ये क्राइटेरिया इसके अंदर अप एंड डाउन्स आएगा, ठीक है। ये बिल्कुल ऐसा नहीं कि बस इस तरह होगा। जिस वक्त हम सीख रहे थे तो ये सेलर मिनिमम हमने तीन रखे थे, हमने अभी सिक्स रखे हैं, उसके पीछे लॉजिक है, ठीक है, वो मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो ये आगे वक्त के साथ जब आपका एक्सपीरियंस होगा तो ये आप ऊपर नीचे आप कर सकते हैं, लेकिन इस वक्त एक न्यू सेलर के लिए उसके बजट के हिसाब से, उसके जो एक्सपीरियंस ना होना, कम एक्सपीरियंस की वजह से इन चीज़ों को हमने उस हिसाब से आपके लिए क्राइटेरिया बनाया, ठीक है। आप इसी क्राइटेरिया में रहेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें जब मैं आ, ये जो एक्सटेंशन है ये मेरे लिए आसान करेगा, मेरे सामने ये चीज़ें जल्दी लेके आएगा, ठीक है। ताकि अगर अभी जाते हैं प्रैक्टिकल में आपको दिखाता हूँ, मतलब ये टॉयज़ हैं, ठीक है, या इसमें से ये वाला इसका मुझे बी एस आर देखना है, तो इस बी एस आर तो नज़र नहीं आ रहा है ना, ऐसा मुझे इसको ओपन करना पड़ेगा और नीचे आके एक मिनट, नीचे आके ऐसा देखना पड़ेगा, ठीक है। मतलब ये इसका बी एस आर है, लेकिन ये मेरा बहुत टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। अगर मैं ऐसे ऐसे एक एक प्रोडक्ट को खोलूँ, यहाँ इसका बी एस आर चेक करूँ, इसका रिव्यू चेक करूँ और रेटिंग चेक करूँ, तो बहुत टाइम ज़ाया होता है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं अपने लिए एक्सटेंशन, फ्री एक्सटेंशन है, इसको डाउनलोड करता हूँ, ठीक है। यहाँ मैं क्रोम वेब स्टोर को सर्च करूँगा, ठीक है। यहाँ आपने लिखना है ओ एस एड ऑन, इसको सर्च करना है। ये वाला जो आइकन है इस तरह, इसके ऊपर क्लिक करना है और इसको ऐड टू क्रोम, ठीक है, ऐड एक्सटेंशन हो गया। यहाँ आके इसको पेन करना है, ठीक है। दूसरा एक और एक्सटेंशन है, आवाज़ क्लियर है सबको? हेलो, सब सुन रहे हैं बात? सब क्लियरली सुन रहे हैं? ओके ओके। अभी दूसरा एक्सटेंशन है, ठीक है, सेलर स्प्राइट, इसको मैं सर्च करता हूँ। इस तरह का आइकन होगा। ज़्यादा आप लोगों को यूएस वालों को पता भी होगा, लेकिन अगर नए स्टूडेंट है ना, ताकि उनको भी पता चले। इसको भी मैं पेन करता हूँ, हो जाए तो ओके ओके। अभी इधर आते हैं और मैं इसको रिफ्रेश कर, ठीक है। जब मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो अभी उस आप देखोगे कि उस कॉपी डेटा मुझे यहाँ से सामने से मिलेगा, ठीक है।
नेट थोड़ा स्लो है दुबई में। देखो अब इधर डेटा आएगा, ठीक है। तो ये मेरा वक्त बचाएगा एक्सटेंशन, इसके और ज़्यादा कुछ है नहीं, लेकिन मुझे थोड़ा सा डेटा सामने देगा। ओके, दिख रहे हैं ना, मतलब ये जो प्रोडक्ट है इसका बी एस आर, मुझे इसको ओपन करने की ज़रूरत नहीं है। देखा, इसका बी एस आर इधर सामने ही है, सेलर भी नज़र आ रहे हैं कि कितने, ठीक है। तो मेरे लिए इजी होगा आ, इसको करना, ठीक है। अभी जाते हैं अपनी कोर्स की तरफ, ठीक है। एक्सटेंशन हो गया, अभी आते हैं क्राइटेरिया को, इसको हम प्रैक्टिकल देखेंगे, ठीक है। तो आपने क्या करना है, जब भी आप यूएई के लिए हंटिंग करते हैं तो आपके साथ एक्सेल शीट मरकरिया डॉट कॉम, जिसके ऊपर हम ब्रांड चेक करेंगे, और ये जो अमेज़ॉन एक्सप्लोरर है ना, ये आपके साथ खोलना चाहिए हर वक्त। एक्सेल शीट होगा, मेरे साथ खुला है, Amazon का है, और साथ में यहाँ, ठीक है, ये मरकरिया डॉट कॉम है जिसको मैं लॉगिन करूँगा। आप इसको फिर मैं लिंक शेयर कर दूँगा, मुश्किल नहीं है, मिल भी सकता है आपको। कम ऑन, ठीक है। अभी आपने करना क्या है, सबसे पहले जब भी आप कोई कीवर्ड्स सर्च करते हो, ठीक है, तो आपने लेट सपोज ये टॉय मैंने सर्च किया, ठीक है, तो मेरे साथ कितने रिजल्ट आए, मतलब इस टॉय के नाम पर मेरे साथ इकाई दहाई सैकड़ा, मतलब वन लाख रिजल्ट मुझे शो हुए जिसमें टॉय कीवर्ड्स इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। अभी इतने वन वन लाख प्रोडक्ट जब मैं सर्च करूंगा तो ये तो मेरा बहुत टाइम ज़ाया होगा, इसमें तो बहुत टाइम लगेगा अगर इसमें से अच्छे प्रोडक्ट मैं निकालूँ। तो इसको मैं थोड़ा फ़िल्टर करता हूँ। फ़िल्टर क्या करूँगा मैं, ये फुलफिलमेंट Amazon इस फ़िल्टर को यूज़ करूँगा, ठीक है। जब मैं इसको फ़िल्टर करूँगा, पता नहीं लगे नेट क्यों स्लो हो गया, ओके, देखो जब मैंने फ़िल्टर यूज़ किया यूज़ किया फुलफिलमेंट बाय Amazon, मैं इस Amazon जो एक्सप्लोरर है या बायर का जो सर्च मार्केट प्लेस है, इसको मैंने आर्डर दिया कि मुझे वो आइटम दिखाओ, वो प्रोडक्ट दिखाओ जो एफ बी ए हो रहा है या जो फुलफिलमेंट बाय Amazon कर रहा है, ठीक है। तो मेरे को फोर्टी थाउजेंड प्रोडक्ट तक ये रिजल्ट फिल्टर किया, ठीक है। सिक्सटी थाउजेंड उसने रिजेक्ट कर दिए, ठीक है। तो इजी किया मेरे लिए, राइट। अभी मैं इसको ऑर्डर करता हूँ कि मुझे वो प्रोडक्ट दिखाएं जिसका स्टार फोर हो, ठीक है। आपने ये फ़िल्टर लाजिम लगाने हैं, ये फ़िल्टर के वजह से आपके लिए जो काम की प्रोडक्ट है वो आपके सामने आएंगे, ठीक है। इसके बाद जो सबसे अहम चीज़ है वो है आपकी ये प्राइस, ठीक है। अभी आपने अपने जेब को देखना है, अपने इन्वेस्टमेंट को देखना है कि मेरा इन्वेस्टमेंट कितना है। अभी वो प्रोडक्ट जिसके पर सेलिंग प्राइस two thousand two hundred three hundred दरहम है, तो आप उसको क्यों सर्च करें अपना वक्त ज़ाया करने के लिए अगर आपका इन्वेस्टमेंट कम है। ए, अगर एक प्रोडक्ट let suppose sixty दरहम का है तो हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसका परचेजिंग कॉस्ट अराउंड फिफ्टीन दरहम होगा, ठीक है। तो आपने उस रेंज अपने बजट को देकर प्राइस का इंतखाब करना है तो आपके लिए आसानी हो जाएगी। तो यहाँ मैं उसको देता हूँ डायरेक्शन कि मुझे ट्वेंटी फाइव दरहम से लेकर फिफ्टी के दरमियान जो भी प्रोडक्ट हैं वो मुझे दिखाएं, ठीक है। तो मेरे साथ रिजल्ट कितने आए, नाइन थाउजेंड मुझे फाइनल प्रोडक्ट मिले, ठीक है। अभी हम जाते हैं और तो उस क्राइटेरिया को डिस्कस करते हैं, ठीक है। ये तो सब जब भी आपने कीवर्ड सर्च करना है तो ये सारे फिल्टर लगाने जो मैंने आपको दिखाए, ठीक है। जो भी मैंने आपको फिल्टर यहाँ दिखाए ये आपने इस तरह लगाने। देखो वन लाख से प्रोडक्ट आए नाइन्टी थाउजेंड, नाइन थाउजेंड तक, ठीक है। मतलब कितने ज़्यादा उसने फिल्टर किया, मुझे अच्छे प्रोडक्ट दिखाए, सही है। अभी हम इस क्राइटेरिया को डिस्कस करते हैं। मोहम्मद यासर, ओके, स्टूडेंट आ रहे हैं नए नए, बहुत देर भी हो गया। एनीवे, सबसे पहले आपने बी एस आर, ये आपका one thousand, hello mic please अपने आप करें क्योंकि पीछे से उसका शोर आ रहा है।
इसलिए बोलता हूँ कि टाइम पे आया करें तो वो क्लास पूरा डिस्टर्ब हो जाता है फिर। ओके, ये रिकॉर्डेड होगा, मैं शेयर करूँगा आपके साथ फिर। ओके, दिखा देता हूँ। देखो ये एक्सटेंशन इधर है, देखो नज़र आ रहा है। आप अपना क्वेश्चन साथ रखें, वो आखिर में हम वैसे डिस्कस करेंगे, ठीक है। ओके, अभी मेन क्राइटेरिया है Amazon हंटिंग के लिए, UAE के लिए, और ये कैसे में भी अप्लाई कर सकते हैं आप, ठीक है, सऊदी अरब में। BSR जो बेस्ट सेलिंग रैंक है, ये मैक्सिमम 1000 होना चाहिए, ठीक है, इससे ऊपर आपने नहीं जाना है, ये आपने जहन में रखना है, ठीक है। इसमें एक्सेप्शनल थोड़े थोड़ा आएंगे, वो मैं बाद में आपको बता सकता हूँ, लेकिन ये आपका जहन में होना चाहिए कि BSR 1000 से ऊपर नीचे हैं तो बेहतर है, ऊपर है तो आपने नहीं जाना है। सेलर इसके अंदर मिनिमम 6 होने चाहिए, ठीक है। ब्रांड रजिस्टर्ड नहीं होना चाहिए, मरकरिया में हम चेक करेंगे। रिव्यू मिनिमम 15 होना चाहिए, ठीक है। इस तरह स्टार या रेटिंग जो है ये 3.5 से अबाव हो। प्राइस आपने 25, मिनिमम 25 हो, इससे नीचे वाले प्राइस में भी नहीं जाना है। इस सब के पीछे कुछ लॉजिक है, ठीक है। जो वेट है प्रोडक्ट का, ये जितना लाइट होगा बेहतर है इसी वक्त, इसी टाइम पे, ठीक है। साइज स्मॉल होना चाहिए, no food product, no breakable product, no expiry product, जो डेट है एक्सपायरी, ठीक है। जो बेस्ट सेलिंग रैंक है ये कैसे आता है, ठीक है, मतलब Amazon इसको कैसे इशू करता है कि 1000 है, 2000 है, 3000 है। देखो जब BSR कम होगा, मतलब 200 है, तो इसका सेलिंग जो उसका सेल है वो ज़्यादा है बनिस्बत उस प्रोडक्ट का जिसका BSR 1000 है। 1000 का BSR वाला प्रोडक्ट का सेल ज़्यादा है बनिस्बत 2000 BSR वाला। जितना BSR कम होगा उतना सेल ज़्यादा होगा, जितना BSR बढ़ेगा इतना सेल कम होगा, रिवर्स है, ठीक है। ये इशू कैसे करते हैं, एक प्रोडक्ट ज़्यादा सेल होता है, उसके ऊपर अच्छा रिव्यू आता है, वो नियर नियर कैटेगरी में है, मतलब आपने आ, टॉय को मतलब एजुकेशनल टॉय है, मतलब टॉय एक मेन कैटेगरी है आपका कैटेगरी, आपका जो टॉय है, लेट सपोज आपका प्रोडक्ट है टॉय, वो टॉय किस एजुकेशनल टॉय है, कौन सा टॉय है, बच्चों के खिलौने और हैं या कोई एजुकेशनल के मिसाल के तौर पे एजुकेशन के लिए हैं, ठीक है। तो आपने मेन कैटेगरी में जाना है टॉय, फिर सब कैटेगरी जितना आप उसको नज़दीक कैटेगरी में सेलेक्ट करोगे नियरेस्ट कैटेगरी में, मतलब कार स्पेयर पार्ट, मतलब कार स्पेयर पार्ट है, ठीक है। तो अंदर आप इंटीरियर में आता है, एक्सटीरियर में आता है, किस वाले कैटेगरी में आता है, जितना नज़दीक उतना होगा इतना Amazon उसको रैंक करेगा, क्योंकि वो कस्टमर के लिए इजी होता है। अगर एक कस्टमर एजुकेशनल टॉय चाहिए, ठीक है, या लेट सपोज स्पेयर पार्ट चाहिए इंटीरियर के लिए, कार का इंटीरियर के लिए, और आपने अपना लिस्टिंग किसी और कैटेगरी में किया है, तो जब वो सर्च करेगा तो आपका प्रोडक्ट उसके सामने आएगा ही नहीं। तो जितना आपका अच्छा लिस्टिंग होगा, वो जो हम बाद में डिस्कस करेंगे, उतना आपका बीएसआर भी उस हिसाब से होगा। तो यहाँ अगर हंटिंग की एस्पेक्ट से हम देखें तो जिसका बीएसआर जितना अच्छा होगा, इस मीन एवरीथिंग is fine, और हमने इसके इस बीएसआर को सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो आपने बीएसआर को 1000 रखना है, और होप अभी आपको समझ आया कि बीएसआर के पीछे लॉजिक क्या है। सेलर, हम क्यों कहते हैं कि सेलर सिक्स हो? हम चूंकि होल सेल में जेनेरिक और वाइट प्रोडक्ट में कार काम करना चाहते हैं, बिजनेस करना चाहते हैं, उसको रिसेल करना चाहते हैं, तो हमने पूरा कोशिश करना है कि हम किसी ब्रांड की तरफ ना जाएं या किसी ऐसी लिस्टिंग में अपना प्रोडक्ट मतलब लिस्टिंग ना करें जो कि ब्रांड हो। एक प्रोडक्ट जब लिस्ट होता है और उसके अंदर एक सेलर है और कोई नहीं आ रहा है, तो इसका हमको इंडिकेट करता है, इंडिकेशन दे रहा है कि कोई नहीं है तो मैं क्यों जाऊं। हो सकता है वो उसने प्लान किया होगा रजिस्ट्रेशन करने के लिए, सही है। दो हो तो हो सकता है उसका कज़न या उसका भाई या कोई घर का आदमी उसके साथ हो। तीन हो तो भी हो सकता है उसने टीम बनाया हो, चार पांच आदमियों को उसने एक्सेस दिया हुआ है। पहले हम तीन कंसिडर करते थे, लेकिन अभी चूंकि ज़्यादा लोग अवेयर हुए हैं, उन्होंने सिस्टम को पहचान लिया, तो ज़्यादा कोशिश करते हैं अगर किसी ने प्राइवेट लेबल शुरू किया है तो वो उनके जो सर्कल के अपने लोग हैं वो अपने सारे अकाउंट को अप्रूवल दे देता है। लेकिन सिक्स अगर हो जाए तो फिर ये हमारा डर ख़त्म हो जाता है कि अगर इतने लोग सेल कर रहे हैं तो मेरे लिए कोई टेंशन नहीं होगा, मैं भी इसमें सेल कर सकता हूँ, ठीक है। ये तो पहला मतलब अपने आप को क्लियर करने के लिए ये एक स्टेप आपने लेना है कि सेलर सिक्स हो। ब्रांड रजिस्ट्री आपने देखना है कि ब्रांड रजिस्टर है कि नहीं, तो वो आपको मैं दिखा रहा हूँ। आपने मतलब लेट सपोज ये एक प्रोडक्ट है, ये वाला, ठीक है, ये एजुकेशनल या बच्चों का टॉय है, खराब सा है, ये इसका ब्रांड है, ठीक है, अली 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 ब्रांड नेम है, आपको दिख रहा है। आपने इसको कॉपी करना है, ठीक है, कंट्रोल सी, और यहाँ आके ये लिंक मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, मुश्किल नहीं है ये वाला। यहाँ आपने इसको सर्च करना है, ठीक है, कंट्रोल we and search. तो आप देखोगे ये रजिस्टर होगा क्योंकि ये मैंने देखा है पहले। ये सर्च करेगा अभी हमको दिखाएगा कि ये रजिस्टर है कि नहीं। देखो ये रजिस्टर्ड है ऑलरेडी, ठीक है। अगर इन कैटेगरी में कुछ भी चीज़ मिस है तो आपने अवॉइड करना है, फिर इसके अंदर जाना नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से आप ब्रांड को रजिस्टर मतलब चेक कर सकते हैं, वो मैं शेयर कर दूंगा, ठीक है। रिव्यू ये आपको ये तो क्लियर है, मतलब इसमें तो कोई ज़्यादा वो बात नहीं है, आप चेक कर सकते हैं इधर। मतलब ये स्टार इसके फोर है, रिव्यू देखो थ्री थ्री हंड्रेड एटी टू है, ठीक है। और अभी तो अच्छी बात यह है कि Amazon ख़ुद भी दिखाता है कि देखो three hundred plus bought in the past month, मतलब ये ये जो प्रोडक्ट है ये थ्री हंड्रेड यूनिट जो लास्ट मंथ है इसमें लोगों ने ख़रीदे हैं, और थ्री हंड्रेड प्लस तो इस मीन के फोर फाइव हंड्रेड से अबाव ये सेल हुए हैं। यहाँ से भी आपको काफ़ी हेल्प हो सकते हैं, ठीक है। ज़्यादा टूल्स की इधर ज़रूरत आती ही नहीं। ओके, तो ये क्राइ क्राइटेरिया आपने याद रखना है, ठीक है। आप ओके, अभी वज़न, प्रोडक्ट का वेट लाइट क्यों होना चाहिए, मतलब इसी वक्त हमारा बजट कम है, जब प्रोडक्ट छोटा वज़न कम होगा तो शिपिंग कॉस्ट मेरे को कम पड़ेगा, ठीक है। स्टोरेज फीस के हवाले से भी उसमें कमी आएगी, ठीक है। जब आप चाइना से प्रोडक्ट को सोर्स करते हो तो बाय ईयर ऑलमोस्ट 25 दरहम पर केजी आपका खर्चा आता है पर केजी। तो अगर आपका प्रोडक्ट बहुत अच्छा हंटिंग है लेकिन उसका वेट टू के जी है तो फिफ्टी दरहम तो आपने शिपिंग कॉस्ट देनी है, तो फिर फ़ायदा नहीं है। तो 180 200 के दरमियान आपने उसको देखना है कि आपका जितना भी प्रोडक्ट लाइट होगा तो आपके खर्चे कम होंगे। साइज़ कम होना चाहिए। अभी एक प्रोडक्ट है जिसका वज़न तो कम है लेकिन उसका जगह ज़्यादा पकड़ा हुआ है, तो भी क्यूबिक मीटर के हिसाब से शिपिंग कॉस्ट आती है, वो वो भी आपको शिपिंग कॉस्ट ज़्यादा पड़ेगी और Amazon के स्टोरेज फीस भी आपको ज़्यादा देना पड़ेगा, ठीक है। नो फूड वाला प्रोडक्ट क्योंकि वो तो ज़्यादातर गेटेड होते हैं, तो आपने इसके ऊपर अपना वक्त ज़ाया नहीं करना है। वो प्रोडक्ट जो टूट सकते हैं, ग्लास इस तरह की चीज़ें, क्योंकि इस स्टेज पे हम कोशिश करेंगे कि अपने रिस्क को मिनिमाइज़ करें, जितना कम रिस्क हम लें तो बेहतर होगा। नो एक्सपायरी डेट वाले ऐसे प्रोडक्ट जो एक्सपायरी वाले नहीं है, क्योंकि हमारा इनिशियल स्टेज है, हम बिल्कुल स्टार्ट से हैं, तो हम हर लिहाज से रिस्क को कम करके अच्छे से प्रोडक्ट का इंतखाब करेंगे, ठीक है। <clears throat> अभी कुछ टाइप ऑफ प्रोडक्ट हंटिंग, ये बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है और ये इसके ऊपर आपने ध्यान देना है, ठीक है। ये असल में अभी आपको जो मैंने मरकरिया में ब्रांड, ये सब चीज़ें तो आपने करनी है हर प्रोडक्ट के साथ, लेकिन ये जो कीवर्ड्स हैं कि यहाँ अगर मैं इस प्रोडक्ट को सर्च करूँगा तो हमारे इंसान के दिमाग में कितने कीवर्ड्स आएंगे, हमारे सराउंड में जितनी चीज़ें हैं उससे ज़्यादा दस पंद्रह बीस पच्चीस, उसके बाद आप लोगों का फिर दिमाग काम नहीं करता है कि इसके अंदर कौन से प्रोडक्ट हम ढूंढें। एक तो रेंडमली अगर आपको जितने भी कीवर्ड्स याद हैं कैटेगरी वाइज, कौन से कैटेगरी में सारे कैटेगरी मेंशन होते हैं यहाँ, ठीक है, तो किसी भी कैटेगरी का रिलेटेड कोई प्रोडक्ट का नाम दे, जिस तरह हमने एक आपके सामने आ, सर्च किया तो आप उसको ढूंढ सकते हैं। लेकिन अब और कुछ तरीके हैं जो हमने निकाले हुए हैं, ठीक है। एक है एबीसी मेथड, ठीक है। इसमें आ, ये मेथड हमारा अपना ईजाद हुआ मेथड है, ठीक है, आपको शायद ये नहीं मिलेगा किधर से, लेकिन आपको अजीब अजीब और अच्छे अच्छे प्रोडक्ट यहाँ मिलेंगे, क्योंकि कुछ प्रोडक्ट हैं जो यहाँ के मुख्तलिफ नेशनैलिटी के लोग जो रह रहे हैं उसको डिफरेंट नाम से बुलाते हैं, कॉल करते हैं, उसके नाम रखे हुए हो, हमको पता नहीं है, इसलिए हम रेंडमली ऐसे बस अपने तरीके से जुगाड़ी तरीका उसको बोलो करके हमको अजीब अजीब प्रोडक्ट आ सकते हैं सामने। कैसे? मैं इसको यहाँ लिखता हूँ ए, ठीक है, और ए को मैं करता हूँ सर्च, ठीक है। जब ए को मैंने सर्च किया तो इसने मुझे 164 प्रोडक्ट रिजल्ट दिए, ठीक है। और देखो एक बात यहाँ ज़रूरी है आपको समझना, Amazon के ऊपर 12 मिलियन से ज़्यादा प्रोडक्ट लिस्टेड हैं, ठीक है, 12 मिलियन आप अंदाज़ा लगाए तो इसको मजाक ना समझे। हंटिंग एक बहुत मेहनत वाला काम है, आपने रातें रातें गुजारनी है और कॉफ़ी पीना है और सुलेमानी चाय साथ पीनी है और हंटिंग करनी है, तभी आपको अच्छा प्रोडक्ट मिल सकता है, ठीक है। तो ऐसा जल्दबाजी वाला काम इसमें नहीं है, क्योंकि इतने मिलियन में से अच्छा प्रोडक्ट निकालना आ, ऐसा नहीं है आप ट्वेल्व मिलियन के लिए वन हंड्रेड प्रोडक्ट हंट करो बस सर मैंने बस ज़बरदस्त हंटिंग, नहीं, आप बहुत मेहनत करनी पड़ती है और बहुत सारे अच्छे प्रोडक्ट हैं, लेकिन आपने आउट ऑफ the box सोचना है और अच्छे प्रोडक्ट निकालने और वक्त और टाइम देना है, ठीक है। अभी जब मैंने ए दिया 164 आए तो सेम आपने यहाँ पर वही फिल्टर लगाने, फुलफिलमेंट बाय Amazon, ठीक है, 157 रह गया, स्टार में उसको बोलूँ कि 4 स्टार वाले प्रोडक्ट मुझे दें, ठीक है। देखते हैं कि और इसमें कितने बचते हैं। नेट थोड़ा स्लो है आज, पता नहीं क्यों। ओके, ये किधर गया, और हम साथ प्राइस का भी लगाते हैं, थोड़ा सा आगे पीछे हुआ, तरीका यही है, ये हम दोबारा करते हैं, ठीक है। ये ख़राब हो गया यहाँ से, नेट स्लो है ना, मैंने कोई डबल क्लिक किया। ओके, यहाँ हमने अल्फ़ाबेट्स ए देना है, इसको करना है सर्च, ठीक है। 164 प्रोडक्ट आया, आपने फुलफिलमेंट बाय Amazon करना है, 157 प्रोडक्ट आ गया, नीचे आके आपने स्टार देने, 160 आ गया, सही है। और साथ प्राइस हम बताते हैं कि 25 से 50 के रेंज में मुझे वो प्रोडक्ट दिखाएं जो इस रेंज में है, ठीक है। मैं अपने बजट को देखूंगा इसलिए ये प्राइस में रखता हूँ, सही है। ये कोई डबल क्लिक हो जाता है ये नेट की वजह से, एनीवे ओके। तो इस तरह ये तरीका है, बस आपको सिर्फ समझाने के लिए। इसके अंदर आप देखो, ठीक है, अजीब अजीब से प्रोडक्ट आपको मिलेंगे। अगर मैं इधर एक ही जगह, नेट की वजह से हमारा थोड़ा सा स्लो हो गया, बी आपने देना है, let's see, okay. देखो एक बी के अंदर वन लाख प्रोडक्ट आपको शो किया। इस तरह आपने सारे फिल्टर लगाने, अभी मैं बार बार लगाऊंगा तो हमारा टाइम ख़राब हो सकता है, ठीक है। इस तरह फिल्टर लगाने आपको प्रोडक्ट आ जाएंगे, फिर आपने सर्च करना है, ठीक है। एक प्रोडक्ट आपके सामने मैं सर्च करूंगा ताकि आपको उसी तरीके से आपने शीट में ऐड करना है, ठीक है। बी, फिर आप इधर ए बी दे सकते हो, ठीक है, ए सी दे सकते हो, ए डी दे, ए ई, मिक्स करो, B A B B B D, इस तरह ये तरीका है, ठीक है। होप अभी आपको ये समझ में आया होगा, ठीक है। आपको अजीब अजीब प्रोडक्ट मिलेंगे। कीवर्ड जो आपको पहला वाला है ये तो मैंने आपको बता दिया कि आपने कोई भी कीवर्ड देना है, ठीक है। ए बी सी माइनस है, माइनस मेथड, पहले किसी प्रोडक्ट के आगे आपने माइनस लिखना है, ठीक है, मतलब कोई प्रोडक्ट का नाम ना हो लेकिन कोई रैंडम लिखना है, ठीक है। माइनस लिख के कुछ भी आपने लिखना है, इस तरह कुछ लिखना है आपने, इस अप्लाई करना है इसको, ठीक है। अजीब कुछ आपको सामने आ जाएगा, ठीक है। आप इसके साथ बस ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मिनट एक तरीका, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मिनट दूसरा तरीका, आपने माइनस लिखना है और आगे कुछ भी लफ्ज़ लिखने हैं, ठीक है। तो आपको कुछ नए नए प्रोडक्ट उसमें सामने आएंगे, ठीक है।
साथ है अभी ये जो है ना, ये ये मेथड आपने इसके ऊपर ध्यान बहुत देना है। ये जो बेस्ट सेलर प्रोडक्ट मेथड है ना, ये इसको थोड़ा सा आपने गौर से देखना है, ठीक है। ये आपका काम का है बहुत। आपने करना क्या है, हमने जाना है बेस्ट सेलर में, ठीक है। और लेट सपोज मैं कुछ कौन से कैटेगरी होम में चले जाते हैं, इसी में जाते हैं एंड होम, ठीक है। ये वाला एक प्रोडक्ट में एक बात मैं आपको समझाऊं इधर कि मैं कभी भी Amazon चॉइसेस और बेस्ट सेलिंग प्रोडक्ट जो है ना उसको कभी भी सजेस्ट नहीं करता हूँ कि आप उसके अंदर हंटिंग करें। उसकी वजह क्या है कि वहाँ बहुत ज़्यादा प्राइस वार होता है, ठीक है। तो आप compete नहीं करोगे एज ए न्यू सेलर, क्योंकि आपका ज़्यादा से ज़्यादा आप थर्टी यूनिट या वन हंड्रेड यूनिट ख़रीद सकते हो, आपका इन्वेस्टमेंट इतना नहीं। अगर आप बहुत अच्छा सोर्सिंग भी है आपका और इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है और अच्छा क्वांटिटी में चाइना या किसी और जगह से मंगवाते हो फाइव हंड्रेड यूनिट्स, वन थाउजेंड यूनिट्स, तो आपको बहुत कम कॉस्ट पे प्रोडक्ट पड़ता है। तो फिर आप पोजीशन में रहते हैं इन इस प्रोडक्ट में कंपटीशन करने के लिए, ठीक है। लेकिन इसी टाइम पे आपने इस प्रोडक्ट को अवॉइड करना है। तो यहाँ हम क्या तरीका इस्तेमाल करेंगे, देखो हम क्या करेंगे। ये एक प्रोडक्ट है नंबर वन होम होम इम्प्रूवमेंट में, तो हम क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ आपने दिमाग की बाती को खोलना है और जुगाड़ करना है, ठीक है। ये Amazon चॉइस है, मैंने आपको बोला इनको सेलेक्ट तो करना नहीं है। अच्छा सेल है इसका, one K plus one thousand unit से ज़्यादा सेल हुए लास्ट मंथ में। लेकिन आपने करना क्या है, इसको आपने इसका टाइटल को आपने कॉपी करना है ये, ठीक है। यहाँ कंट्रोल सी और यहाँ एक नया टैब खोलना है, ठीक है, Amazon डॉट ए ई का, और इधर आपने इसको सर्च करना है, ठीक है। इसको मैं पेस्ट किया और इसको मैंने सर्च किया। अभी आपको उस तरह के बहुत सारे प्रोडक्ट आ जाएंगे, ठीक है। तो आपने बजाय इसके अंदर अपना लिस्टिंग करके इनमें से कुछ अच्छा सा देखना है, ठीक है। सारे वही तरह है ना, तो उसमें से भी अच्छा कोई लिस्टिंग होगा, इसमें आप मीटू भी कर सकते हैं और या उसका लिस्टिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। होप अभी आपको समझ में आया। अभी आप जो भी कैटेगरी में जाओ, बेस्ट सेलिंग कैटेगरी को, प्रोडक्ट को सेलेक्ट करो, उसका टाइटल को कॉपी करो, नया टैब में उसको ओपन करो, उसके सिमिलर सारे प्रोडक्ट आपको आएंगे किसी और लोगों ने जो लिस्टिंग किया होगा। तो वहाँ अगर आपको अपना क्राइटेरिया पे पूरा उतरता है, आपका सेलर, आपका बीएसआर, ब्रांड सब अगर बराबर है, तो आप उसको अपने शीट में डाल रख सकते हो, ठीक है। ये एक तरीका है।
अपने क्वेश्चन साथ रखो, अगर आपको फिर आ, कोई चीज़ मिसिंग है तो आप फिर बाद में पूछ सकते हैं। अभी और तरीका क्या है, अलीबाबा मेथड। अलीबाबा मेथड क्या है, आपने अलीबाबा को ओपन करना है, ठीक है। यहाँ मैं एक टैब खोलता हूँ, क्योंकि सारे प्रोडक्ट अलीबाबा से ही आते हैं, तो हम अलीबाबा पे हंटिंग करके यहाँ चेक करेंगे, ठीक है। लेट सपोज मैं यहाँ टॉय को सर्च करता हूँ, ठीक है, सेम उसी तरह टॉयज़, किड्स, गर्ल्स, जो भी आपने देखना है, ठीक है। अभी आपने किसी सप्लायर को, मतलब जो भी है एक सप्लायर को आपने के ऊपर क्लिक करना है, सही है। ये सप्लायर का पूरा उसका वेबसाइट आ गया, यहाँ इनके प्रोडक्ट है, ठीक है। ये तो इसमें आप देखो ऑल कैटेगरी के, एजुकेशनल सीरीज़, बेबी सीरीज़, ये मुख्तलिफ इसके नाम है, ठीक है। इसमें आपको ये भी आ सकते हैं कि जो प्रमोशन एंड मतलब ये जो हॉट सेलिंग प्रोडक्ट या उसको न्यू अराइवल कहते हैं, इसके अंदर आपने मतलब ये एजुकेशनल सीरीज़ है तो इसके अंदर आप क्लिक करो, आपको यहाँ से एक आइडिया हो जाएगा कि किस किस तरह के प्रोडक्ट हैं। अगर आपकी नज़र और आपके सेंस सिक्स सेंस ने इजाज़त दी कि ये प्रोडक्ट अच्छा मुझे लग रहा है, शायद इसका अच्छा सेल होगा, तो सेम आपने इसका टाइटल यहाँ से कॉपी करना है और Amazon के ऊपर जाके सर्च करना है कि वाकई इसका आ, क्या पोजीशन है, मतलब अच्छा सेल हो रहा है कि नहीं। अगर अच्छा सेल हो रहा है तो फिर आपने अपने शीट में रखना है और फिर बाद में हम उसका सोर्सिंग करेंगे, ठीक है। तो ये अलीबाबा से हम इस तरह मेथड क्या बोलते हैं, मतलब देखो इसने इधर लिखा है हॉट सेलिंग आइट सेल आइटम, देखो ऑलरेडी इसमें ऑलरेडी मेंशन है। तो ये बहुत सारे आप सप्लायर खोलेंगे तो इसमें आपको इस तरह के ऑप्शन आएंगे, new arrival, hot selling product, ये देखो यहाँ। तो ये थोड़ा बहुत ज़्यादा इजी होता है क्योंकि वहाँ जितने भी प्रोडक्ट होते हैं वो ये अलीबाबा से ही जाते हैं, मतलब मेजॉरिटी में, ठीक है। तो यहाँ के जो प्रोडक्ट है वो Amazon के लिए जाते हैं, तो ये जो सप्लायर होते हैं उनको शॉर्टलिस्ट करते हैं, जिसको मतलब इधर इन्होंने और लिखा है ना न्यू आइटम, देखो new item, hot sale item, you know, अब ये इधर से आप देख सकते हैं। तो उसको रिवर्स आप उधर सर्च करें, अगर आपके कैटेगरी पे पूरा उतरता है जो हमने ऑलरेडी आपको बताया है तो आप अपने शीट में रख सकते हैं, ठीक है। अभी how to create product hunting sheet, so let's have a look. आपने अभी इसको प्रैक्टिकल शीट कैसे बनाना है, ठीक है। Let me repeat, जब भी आप हंटिंग करते हो तो आपके साथ एक्सेल शीट ओपन होना चाहिए, साथ Amazon का मार्केट प्लेस और मरकरिया डॉट कॉम वेबसाइट जिसमें हम ब्रांड रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्री चेक करते हैं, ये तीन आपके साथ ओपन होना चाहिए, तो आपके लिए इजी होता है काम को करने के लिए। तो यहाँ हम क्या करेंगे, यहाँ हम प्रोडक्ट नेम लिखते हैं क्योंकि मुझे प्रोडक्ट का नाम चाहिए, ठीक है। साथ मुझे एसन जो Amazon स्टैंडर्ड आइडेंटिटी नंबर होता है, साथ आ, मुझे बी एस आर उसका नोट करना है और साथ सेलिंग प्राइस भी नोट करना है। इसमें और भी आपको ज़रूरत हो सकते हैं बहुत सारी चीज़ें अगर आप लिखना चाहते हो अपने लिए, जो भी कैटेगरी वाइज अगर आपने कैटेगरी लिखना है, ब्रांड रजिस्ट्रेशन लिखना है, लेकिन हमने स्मार्टली प्ले करना है, स्मार्टली काम करना है, तो ज़्यादा अपने आपको शीट को इतना गंदा ना करें, लेकिन जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो आप उसमें लिख सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो अभी आते हैं प्रोडक्ट को, हम इसको बोलते हैं, ये जो जगह है इसको प्रोडक्ट हंटिंग शीट बोलते हैं। यहाँ इसके साथ फिर हम ऐड करेंगे प्रोडक्ट सोर्सिंग वाला हिस्सा, तो इस पूरे से बनेगा प्रोडक्ट ट्रैकिंग शीट, ठीक है। हम इसको पूरा कैलकुलेटर फार्मूले यूज़ करके अपने लिए एक शीट रेडी करेंगे, ठीक है। तो प्रोडक्ट नेम आपने यहाँ आना है, लेट सपोज ये जो प्रोडक्ट है, जैसा अभी हम इसको देखते हैं, इधर कोई वापस हम जाते हैं टॉयज़, ठीक है। हमने यहाँ फार्मूला जो फिल्टर है वो यूज़ करना है, फुलफिलमेंट बाय Amazon, ठीक है। इसको होने दे। अभी आपके साथ मैं एक प्रैक्टिकल प्रोडक्ट का पूरा डेटा उधर शिफ्ट करूँगा, बाद में आपने रोकना नहीं है फिर, ठीक है। हंटिंग शीट का जब तक आप ई कॉमर्स में है, Amazon में है, तो आपने प्रोडक्ट हंटिंग रोकना नहीं है, इसको रोज़ाना आपने इसके अंदर काम करना है, ठीक है। ये बाकी फिल्टर आप लगाएं, लेकिन लेट लेट सी इसको, ये तो ब्रांड है ऑलरेडी, मैं इसको ऐड नहीं कर सकता, ठीक है। ऐसे कोई और प्रोडक्ट देखते हैं, इसको देखते हैं, ठीक है। तो आ जाए ना वो बी एस आर वगैरह आ जाए तो फिर देखते हैं। नेट स्लो है, पता नहीं आज सही तरीके से वर्क नहीं करता है। ओके, अभी इधर मैं आपको एक टेक्निकल चीज़ बताता हूँ, एक स्मार्टली आपने मतलब जल्दी जल्दी एक एक प्रोडक्ट से कैसे आगे जाना है, ठीक है। तो ये स्टेप बाय स्टेप आपने ये करना है, ठीक है।
इसको ओपन होने दे। ओके, सबसे पहले जब आप हंटिंग शुरू करें ना तो आपकी पहली जो नज़र है ना ये जाना चाहिए बी एस आर के ऊपर, ठीक है। ये इधर अगर बी एस आर वन थाउजेंड से नीचे है या वन थाउजेंड तक है तो आप कंफर्म हो गए कि बात ये तो कंप्लीट हो मेरा एक कैटेगरी एक सही। आपने नेक्स्ट जाना है सेलर पे आपकी नज़र जाना चाहिए। ये मैं क्यों कह रहा हूँ, अगर आप इधर आओगे और प्रोडक्ट ओपन करोगे और अंदर प्रोडक्ट देखते रहोगे तो आपका टाइम ज़ाया होगा और बाद में आपको पता चल गया हो भाई साहब बी एस आर तो उसका बहुत ज़्यादा है या इसमें सेलर एक ही था, मैं वैसे खुश था कि बी एस आर तो ज़बरदस्त है लेकिन आपने सेलर को देखा ही नहीं था। तो पहली नज़र बी एस आर के ऊपर, दूसरी नज़र सेलर, ये दो तो कंफर्म हुआ। अभी मेरा तीसरी बात जो है ना ये है इसका ब्रांड रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्री, कि ये ब्रांड इसका रजिस्टर है कि नहीं। तो पहले तीसरी आपने यहाँ ये वाला चेक करना है, ठीक है। आपने यहाँ आना है और इसमें अंदर इसको पेस्ट करके मरकरिया में चेक करना है, ठीक है। देखते हैं, I believe ये रजिस्टर नहीं होगा। देखो फाउंड ज़ीरो ट्रेडमार्क, ठीक है। तो ये मेरे अभी इसको मैं अपने लिस्ट में रख सकता हूँ। अभी टाइम है कि आप इसको ओपन करें, आप इसके बाद आप उसको ओपन कर सकते हैं क्योंकि ये मेरा काम का प्रोडक्ट है, ठीक है। तो आपने इसका कुछ थोड़ा सा जो टाइटल है ज़्यादा ज़रूरी नहीं है यादाश्त के लिए, इतना मैं इसको कॉपी करूँगा एज अ प्रोडक्ट नेम। आपने इसको यहाँ पे पेस्ट करना है। शीट को क्लीन नीट रखो, ठीक है, कचरे मचरे उसमें नहीं करो। अक्सर स्टूडेंट आते हैं पता नहीं किधर किधर से उसमें बात चीज़ें लिखते हैं, तो वो बाद में आप जब एनालिसिस करते हो ना आपको फिर मुश्किल होता है, ठीक है। सिंपल क्लीन नीट रखो। एसन, आपने यहाँ से एसन जो है ना ये ये हमेशा बी से स्टार्ट होता है। जो भी बुक्स वगैरह होते हैं ना वो डिजिट से स्टार्ट होते हैं, लेकिन बाकी जितने प्रोडक्ट हैं वो आपको बी से ही मिलेगा, ठीक है। तो इसको हम कॉपी करते हैं एसन को, ये हम इधर इसको भी पेस्ट करते हैं, ठीक है। बी एस आर इसका थर्टी थर्टी सेवन था और सेलिंग प्राइस अभी इसको मैं देखता हूँ ये फोर्टीन पॉइंट फोर्टी दरम पे सेल हो रहा है, ठीक है, फोर्टीन पॉइंट फोर्टी, ठीक है। यहाँ तक ये इसको बोलते हैं प्रोडक्ट हंटिंग शीट। आपने अभी step by step Excel sheet बनाना है, रोज़ाना के बुनियाद पे नौ दस प्रोडक्ट आपने हंट करने, मुख्तलिफ जो मैंने आपको मेथड बताए, ठीक है। जब टू वीक्स गुजर जाएं और साथ इसका सोर्सिंग का शीट भी कंप्लीट हो जाएगा, ये होगा ना बी एस आर। अगर हम इसको कंट्रोल एक्स करके इधर लिखें ठीक है, इसको मैं डिलीट करता हूँ और यहाँ मैं इसको लिखता हूँ डे वन, ठीक है। यहाँ आएगा डे टू, डे थ्री, ये ऐसा आगे आगे जाएगा, ठीक है। तो ये बी एस आर जब एक टू वीक्स थ्री वीक्स आएगा ना, यहाँ थर्टी सेवन है, फिर वन हंड्रेड हुआ, फिर टू हंड्रेड, फिर नीचे आया, कभी ऊपर आया, तो यहाँ पर हम एनालिसिस करेंगे कि इस प्रोडक्ट को मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ अपने लिए कि नहीं, ठीक है। तो यहाँ एक ट्रैकिंग शीट पर बनेगा, सही है। उम्मीद है यहाँ तक आपको ये समझ में आया आया होगा। देखो purpose of product hunting sheet क्या है, हमारे साथ डेटा आता है, मार्केट का सही रिसर्च हो सकता है, प्रॉफिट जो है ना उसका हम एनालिसिस करते हैं कि मुझे इसमें प्रॉफिट कितना हो सकता है। प्रोडक्ट प्रोडक्ट के बारे में हम सही एवेल्यूएशन करते हैं क्योंकि प्रोडक्ट का पूरा सारा डेटा हमारे साथ मौजूद होता है, और जो हमारा रिस्क होता है उसको हम असेस करते हैं, असेसमेंट करते हैं कि मैं कितना रिस्क लूँ, इसमें परसेंटेज कितना है, सीजनल प्रोडक्ट है कि नहीं है, एवर एवरग्रीन प्रोडक्ट है, ट्रेंडिंग प्रोडक्ट तो नहीं है। तो जब आपके साथ डेटा होगा, बार बार आप उसको देखोगे तो आपके जो है ना आ, आप उसके बारे में ज़्यादा जानोगे। लेकिन अगर आपके साथ डेटा शीट नहीं है, आपके साथ प्रोडक्ट डेटा में है ही नहीं, तो आप उसके बारे में कैसे सोच सकते हैं कि हाँ दो हफ्ते पहले मैंने प्रोडक्ट देखा था वो चल जाएगा, मैंने मोबाइल में उसकी तस्वीर निकाली है। वो ऐसा नहीं होता है। आपने प्रॉपर शीट बनाना है, उस प्रोडक्ट शीट के ऊपर आपने एनालिसिस करना है, ठीक है। और डॉक्यूमेंटेशन होती है आपके साथ, डॉक्यूमेंट जो है ना फॉर्म में आ जाती है, जो आप यही प्रोडक्ट जो है ना आप अपवर्क पे और फाइबर पे देखो, लोगों को प्रोडक्ट चाहिए, ठीक है, वो सेल परचेज़ करते हैं। अगर आपके साथ एक दो महीने के आपने अच्छा हंटिंग की है, अच्छा उसका ट्रैकिंग की है, तो लोग मार्केट में बहुत है पैसे वाले, वो आपसे ख़रीद भी सकते हैं। अगर आपके साथ इन्वेस्टमेंट नहीं है तो अगर आप कोई प्रोडक्ट आपसे एक्स्ट्रा है तो आप उसको सेल आउट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इस जगह तक हमारा आज का क्लास कंप्लीट हुआ। आपने इसके ऊपर प्रैक्टिकल काम करने, हर एक स्टूडेंट ने मैक्सिमम प्रोडक्ट हंट करने और मुख्तलिफ क्वेश्चन नेक्स्ट क्लास के लिए फिर रेडी करने, ताकि जितने आपके क्वेश्चन होंगे इसमें हो सकते हैं बहुत सारी चीज़ें मैंने स्किप किए होंगे, क्योंकि ये बहुत बड़ा फील्ड है, ठीक है। मुझे सारी चीज़ें तो जब आप क्वेश्चन पूछेंगे तो उससे ज़्यादा आइडिया आता है, कोई चीज़ मिसिंग हो तो वो कंप्लीट हो जाता है। तो अभी तक आ, मैं उम्मीद है आप क्लियर हुए हैं। अब आपके पास आऊँगा, आपके क्वेश्चन लूँगा और मज़ीद हम इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो जी पहले तो ये बताएं कि पूरा क्लास आप सबने प्रॉपर तरीके से सुन लिया कि नहीं सुन लिया? हाँ, सुन लिया, ओके ओके। ये रिकॉर्डेड है तो फिर मैं आपके साथ शेयर भी करूँगा, मुश्किल नहीं है।
वो ओ एस एड ऑन है, जब आपके साथ वीडियो आएगा ना वो आप दोबारा सीख सकते हो, वो मतलब वो इतना मुश्किल वाला बात नहीं है। हम्म। ये मैंने स्टार्ट में बोला भी कि उनका एक एम ओ क्यू होता है, मिनिमम क्वांटिटी ऑर्डर एक उन्होंने रखा होता है, अगर आप मेरे से काम करोगे तो मेरे से इतने यूनिट ख़रीदने हैं वरना मैं आपको अलाउड नहीं करूँगा। तो ये इन्वेस्टमेंट, अगर आपके साथ इन्वेस्टमेंट है तो क्यों नहीं कर सकते? ओके। हम्म। क्यों अपना ब्रांड भी रजिस्टर करते हो, नो इशू। ये सारे जो बहुत सारे ब्रांड है ये तो लोगों ने रजिस्टर किए हैं ना। हाँ ठीक है, अपना ब्रांड अगर आप पीएल जिसको बोलते हैं ना, आप रजिस्टर कर सकते हैं, कोई इशू नहीं। सबके साथ आऊँगा बारी बारी। सुफियान, अब्दुल हमीद जी, सलाम जी Abdul Hamid. Okay okay okay, ठीक है, ठीक, ओके। सुफियान आपका कुछ सवाल है? वालेकुम अस्सलाम। हम्म हम्म आ, इसके ऊपर जब ये आ, डेटा शीट बनेगा ना, मैं आपको आंसर करता हूँ। अगर बी एस आर नॉर्मल नंबर से बढ़ रहा है, मतलब अभी थर्टी सेवन है और फिर एटी सेवन हुआ, फिर वन हंड्रेड हुआ, मतलब कहता हूँ कि वन थाउजेंड के नीचे नीचे जा रहा है और ज़्यादा फ्लक्चुएट नहीं करता है, मतलब अभी थर्टी सेवन है और अचानक फाइव हंड्रेड हुआ, अगर इतना जंपिंग करते हैं तो फिर आपने नहीं जाना है। उसके पीछे वजह क्या हो सकता है कि हो सकता है कि उस दो तीन दिन में सेलर ने उसके ऊपर स्पॉन्सर किया हुआ है, ठीक है, तो ज़्यादा मतलब इस वजह से जब पूरा कंप्लीट डेटा आता है ना तो फिर एक प्रॉपर एनालिसिस होता है, तो ज़्यादा अगर ज़्यादा डिफरेंसेस आता है तो फिर हम उसको सेलेक्ट नहीं करेंगे।
मतलब सर वो एनालिसिस के
बिल्कुल बिल्कुल, इसलिए तो शीट बनाते हैं ना। जी हमाद और स्टूडेंट जी। नहीं नहीं, आपने सिर्फ बी एस आर लिखना है और आज आगे नेक्स्ट कॉलम में आपने फिर डे टू फिर डे थ्री आपने कॉलम वाइज जाना है, नीचे नहीं आना है, ठीक है, रो में नहीं आना है, इस सीधा जाना है। जब हम नेक्स्ट क्लास करेंगे ना आपको क्लियर हो जाएगा, पूरा शीट क्लियर हो जाएगा, आपने टेंशन नहीं करना है, ठीक है, ओके जी। और किसी का सवाल? उसका टेंशन नहीं करो, आपको मिल जाएगा, लेकिन किसी और को दोगे ना तो फिर मेरी बददुआएं आपको लगेगी। <laughs> नहीं नहीं, आप किसी को भी दो, ठीक है, ये आपका हक है, लोगों को इल्म पहुंचना चाहिए अच्छी तरीके से, ठीक है। नहीं, ये आपका हक है, आपको देंगे, मुश्किल नहीं है, ठीक है, ओके जी। इजहार जी। हम्म हम्म देखो देखो इसमें हाँ बहुत अच्छा सवाल आपने किया, ये आपको वैसे प्रॉब्लम आएगा सामने, ठीक है। अभी ऐसा हुआ है दो तीन महीनों से कि generic words, particularly specifically generic words किसी ने ब्रांड किया हुआ है, ठीक है, जो कि रजिस्ट-, रजिस्ट्री में आता है अभी, बस जिसने भी किया शायद इन लोगों के साथ सही दुश्मनी था उसका, ठीक है। आप जब उसको सर्च करोगे तो जेनेरिक ब्रांड के अंदर ही आता है, तो आपने सीधा नहीं जाना है, मतलब जेनेरिक के अंदर अदर वगैरह, लेकिन एग्जैक्ट ब्रांड का जो एग्जैक्ट नाम है वो पूरा का पूरा आपने वहां सर्च करना है, ठीक है। लेकिन सिर्फ जेनेरिक जो है ना, आ, बदकिस्मती से बोलो वो अभी रजिस्टर्ड है, तो इसके ऊपर आप अवॉइड करें तो बेहतर है, क्योंकि हम उसमें के, कुछ कह नहीं सकते, क्योंकि उसने उसी नाम का रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी हो गया है। क्लियर हुआ आपका बात?
नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं। आप लिस्टिंग में लिस्टिंग के अंदर जेनेरिक लिखना अलग एक बात है, ठीक है। ब्रांड के सामने जो नाम आता है, जिस जिस तरह अली अली था जो मैंने कॉपी करके वहाँ सर्च किया, ठीक है, अगर वहाँ अगर वहाँ जेनेरिक लिखा है तो अभी कुछ महीनों से वो जेनेरिक वर्ड्स मरकरिया के अंदर रजिस्टर्ड हुआ है।
ठीक है।
समझ गया बात अभी?
ठीक है।
हाँ जी।
सर ये मेरा एक क्वेश्चन है सर, ये जिस तरह रजिस्ट्रेशन करते हैं, बाय बॉक्स करते हैं, इस तरह लोग लेते हैं,
हम्म।
तो क्या ये यूएई का पासपोर्ट बनते हैं?
खैर ये क्वेश्चन तो बहुत बात का है, आ, हम उसके ऊपर लाजिम जा जाएंगे, बाई बॉक्स को भी पढ़ेंगे, लेकिन बिल्कुल आपको जा सकते हैं, लेकिन compare to the new solar new seller लाजिम आपको थोड़ा मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी। आपके प्रोडक्ट ए बी ए में होना चाहिए, उसके बाई बॉक्स के कुछ रिक्वायरमेंट है, अगर आप उस रिक्वायरमेंट में पूरा उतरते हैं तो why not, आपको भी देगा बाई बॉक्स, ऐसा कोई बात नहीं है, सही है। वो हम फिर डिस्कस करेंगे डिटेल में, अभी मैं नहीं कहना चाहता हूँ कि कुछ चीज़ें आउट ऑफ चीज़ें जो कंटेक्स्ट में है उसी में बात करेंगे तो सबको समझ आएगा। जी।
सर मैंने पूछना था कि जब आपने यूएसए में हम इसमें हम हज़ार
हम्म। देखो आप जा सकते हो, ज़्यादा तो नहीं जा सकते, मार्केट बहुत छोटा है वहाँ तो। यूएसए में मेरा खुद भी बिजनेस है, तो यूएसए में अगर आपका फाइव थाउजेंड है तो भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारा यूनिट आपका बिकेगा रोज़ाना। लेकिन यहाँ चूँकि मार्केट बहुत छोटा है तो यहाँ इसी हिसाब से हमने बीस हज़ार को रखा हुआ है, मतलब आप इलेवन हंड्रेड तक भी जा सकते हैं, टू हंड्रेड, लेकिन बहुत ज़्यादा मतलब ट्वेल्व हंड्रेड तक भी ओके है। लेकिन अभी हम बहुत सारा स्ट्रिक्ट इसलिए अपने लिए लिख रहे हैं ताकि हम रिस्क को मिनिमाइज़ करें। हम बिल्कुल नहीं स्टार्ट में हैं तो हमसे अच्छा से अच्छा प्रोडक्ट अगर मिल गया तो बेहतर है, नहीं तो वन अगर इलेवन हंड्रेड भी है तो आप रख सकते हो, कोई मतलब ये हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, ठीक है। लेकिन बहुत ज़्यादा ना हो, क्योंकि यहाँ मार्केट का यही क्राइटेरिया है, मतलब आपने वन थाउजेंड वन थाउजेंड मतलब ट्वेल्व हंड्रेड इसी में रख, रखना है, जो अच्छे प्रोडक्ट है जिस अच्छे सेल होते हैं, ठीक है। देखो इन्वेस्टमेंट जितना ज़्यादा होगा बेहतर है, जितना कम होगा तो भी आप स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन आपका रिटर्न उतना ही आएगा। अगर आप 500 लगा सकते हैं और आप सोचते हैं कि मुझे महीने का वो मुझे 2000 दरम देगा तो ये तो नामुमकिन है। तो स्टार्ट तो आप लेट सपोज एक प्रोडक्ट है जिसका परचेजिंग कॉस्ट टू दरम है, अलीबाबा पे आपको टू दरम पे मिल रहा है, तो इसका मतलब है कि आप दो तीन सौ दरहम से भी अच्छा मतलब प्रोडक्ट ले सकते हो, लेकिन अगर उस प्रोडक्ट को आप सेल करोगे तो आपको उस कितना मार्जिन बचेगा। तो एक दो दरम अगर दो दरम पे लिया है तो एक दरम अगर बचेगा तो फिर भी आपको फिफ्टी परसेंट मार्जिन है, तो आपको रिटर्न तो इतना आएगा ना। अगर फिफ्टी परसेंट भी है लेकिन आया आना तो एक ही दरम है ना। तो इन्वेस्टमेंट आप कम से कम से भी स्टार्ट कर सकते हो, लेकिन अच्छा जो मैं सजेस्ट करता हूँ न्यू स्टूडेंट के लिए कि आप फिफ्टीन हंड्रेड दरहम से टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड दरहम के अंदर अंदर आपने स्टार्ट करना है, ताकि हम अच्छा सोर्स करें आपके लिए। यहाँ आपने दो तीन यूनिट, दो, दो तीन प्रोडक्ट डिफरेंट लेने, सेलेक्ट करने और उनके thirty thirty unit, twenty twenty unit करके सीधा बी ए करना है। तो ये एक अच्छा स्टार्ट होता है, जिससे आपको एक अच्छा अगर बारह तेरह परसेंट भी आपको मार्जिन आता है तो आपको कुछ ना कुछ आता है महीने में फिर।
सर अगर
हम्म।
मैं वहाँ से
आप यहाँ से भी कर सकते हो, वहाँ से भी कर सकते हो। एफ बी एम देखो, एफ बी एम के अपने फ़ायदे हैं और एफ बी ए के अपने फ़ायदे हैं। Amazon के लिए F B A the best model, क्योंकि वहाँ से वो पैसे कमाते हैं अपना, उनका पूरा उनका जो फैक्ट सिस्टम पूरा चलता है, उनकी गाड़ियाँ, उनके ड्राइवर काम चलाते हैं, उनका आपके लिए फुलफिलमेंट करते हैं, तो वहाँ आर्डर ज़्यादा आते हैं, क्योंकि कस्टमर जब भी आर्डर करते हैं तो वो देखते हैं कि उसको प्रोडक्ट जल्द से जल्द कब मिलेगा। यहाँ के जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं, उन वो स्केड्यूल में रहते हैं, उनके काम होते हैं, उनके साथ एक मिनट नहीं होता किसी से मुलाकात करने के लिए, उनका टाइम बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तान में तो मतलब आ, काम ख़राब है तो लोग बैठे होते हैं कितने कितने घंटे गप्पे शप्पे लगाते हैं, उनको कोई परवाह नहीं होता। यहाँ टाइम बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं, लोग बहुत स्केड्यूल से ड्यूटी करते हैं। तो अगर ए बी ए में उसको एक दिन दूसरे दिन में आर्डर मिलता है तो वो ए बी एम के लिए तीन दिन क्यों इंतज़ार करें, तो आपको ऑर्डर कम आएंगे। मतलब ये इसमें फ़र्क है, आप ए बी ए करो ए बी एम करो, मुश्किल नहीं, लेकिन मिक्स मिक्स चला सकते हो। जी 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 बिल्कुल, ए बी ए भी कर सकते हैं, बी एम भी कर सकते हैं। कोई ए बी ए जो है ना, ए बी एम ज़्यादातर जो हैवी आइटम होता है ना, जिसका स्टोरेज फीस बहुत ज़्यादा होता है Amazon में, उससे हम उसको हम ए बी ए पे करते हैं। बड़े बड़े जो आइटम जो जगह पकड़ते हैं वो हम रूम में रखते हैं, अपने घर में रखते हैं, आर्डर आते हैं तो इधर से दे देते हैं ताकि हमारा स्टोरेज फीस ना देना पड़े। उसके लिए बी एम हम इस्तेमाल करते हैं। या pack up two pack up three जब हम आइटम को डील बनाते हैं तो उसको हम घर में रखते हैं कि आर्डर आए पैक ऑफ थ्री आए तो मैं उसी टाइम तीनों तीन प्रोडक्ट उठाऊँ और उसको पैक करके भेजूँ। अगर उसको pack of three pack of two को मैं Amazon के वेयर हाउस में भेजूंगा तो मेरे लिए मुश्किल होता है कि सबको पैकिंग करूँ उधर भेजूँ, शायद आर्डर आए या ना आए। तो हम एक नया लिस्टिंग क्रिएट करते हैं कुछ इस तरह ट्विस्ट बनाने के लिए, तो वो बी एम से ही हम करते हैं। मतलब दोनों के प्रो एंड कॉन्स हैं। Welcome. और किसी का सवाल?
सर
ओके, बस आपने उससे बात करना है, अच्छा सा प्राइस लेना है, आपने उससे ये बात करना है कि आपने मुझे इनवॉइस देना है, टैक्स इनवॉइस लाजिम आपने इनवॉइस लेना है, बग़ैर इनवॉइस नहीं लेना है। उसकी वजह क्या है, कल अगर परसों अगर वो प्रोडक्ट किसी कस्टमर के साथ जाए या तो ख़राब हो या उसको कुछ नुकसान करे, उससे नुकसान हो जाए, साइड इफ़ेक्ट कुछ भी हो सकता है, ठीक है, तो फिर Amazon आपसे लाजिम पूछेगा प्रोडक्ट कहाँ से लेके आए। अगर आपके साथ इनवॉइस नहीं है तो वो सप्लायर भी नहीं मानेगा, मैं तो सुफियान को जानता ही नहीं हूँ। लेकिन अगर आपके साथ इनवॉइस है तो आपने उससे ये इनवॉइस मैं इसलिए बोलता हूँ कि यहाँ ये गलतियाँ सारे लोग करते हैं, फिर जब मसला आता है तो अकाउंट अकाउंट बंद। तो इनवॉइस लेना है बस, आपने ट्वेंटी यूनिट लेना है, थर्टी यूनिट लेना है, लेकिन उसको बोलना है कि भाई मुझे इनवॉइस चाहिए, टैक्स इनवॉइस, और उसमें मेंशन होना चाहिए कि आप एक होल सेलर ही हो, क्योंकि जब आपको इनवॉइस देगा टैक्स इनवॉइस तो उसने अपना कंपनी का नाम लिखना पड़ता है और वहाँ वो मेंशन होगा कि ये एक होलसेलर है ना कि रिटेलर है। जी देखो, जब आपका इन्वेस्टमेंट कम होता है आ, तो आप लोकल सोर्सिंग करो, क्योंकि यहाँ बस बात बन जाए, नज़दीक होते हैं ना सारे, आप आसानी से उनके साथ डील कर सकते हैं कि भाई यार बस छोड़ो, बस हम कमज़ोर हैं, हमारे साथ हेल्प करो, वो चल जाते हैं, सलाम दुआ रहता है, तो आपको कम यूनिट भी देते हैं, आपको आपका पाया चला देते हैं। लेकिन अभी आप चाइना से मंगवाओ तो कम इन्वेस्टमेंट का भी मंगवा सकते हो, लेकिन उसके लिए टू वीक्स का इंतज़ार करो, अगर जल्दी मंगवाना है और ज़्यादा तो आपका शिपिंग चार्ज और बढ़ जाती है। तो दोनों आपने आ, साथ साथ चलाने, कभी कभी आपको इन्वेंट्री कम होती है और लोकल अगर मिलती है, अगर एक दरम ज़्यादा भी है तो आप ख़रीदते हो, क्योंकि आप जल्दी उसको अगले दिन बस जाके Amazon के वेयर हाउस में भेज देते हो। हाँ, तो ये ये बात जी वेलकम जी। और किसी का सवाल हो तो पूछें, नहीं है तो फिर सेशन को वाइंड अप करते जी। हम्म हम्म नहीं, यहाँ यूज़ नहीं होता है। देखो इसका मैं आपको लोगों को थोड़ा समझाता हूँ। हीलियम टेन हम इस्तेमाल कर सकते हैं कि यूनिट कितने सेल आउट हुए हैं, ठीक है। सो फार हीलियम टेन मतलब ये अच्छा कंसिडर होता है इन चीज़ों को मालूम करने के लिए, ठीक है। मैं कभी कभी इस्तेमाल करता हूँ, लेकिन एक सेंस भी होता है जब आप बारह टू वीक्स थ्री वीक्स एक प्रोडक्ट को पीछे पढ़ते हो ना और उसका हर साइड डिस्कस करते हो तो आपको वैसे ही अंदाज़ा लग जाता है कि ये चलने वाली प्रोडक्ट है। जब आप प्रोडक्ट को सेलेक्ट करते हो, मैं आपके सामने कुछ क्वेश्चन रखूँगा कि आपने ये भी साथ पूछने हैं जब आप बिल्कुल प्रोडक्ट को फाइनल करोगे, नेक्स्ट सेशन जब हम आगे जाएंगे तो फिर कुछ सवालात हैं कि बायर उसको हम सामने रखेंगे कि ये प्रोडक्ट सही आपने सेलेक्ट किया, आपने क्या सोचा है, अगर ये किसके लिए हैं, किस कौन सा सेगमेंट है पॉपुलेशन का आपने उनके लिए लिया है, और वो लोग इधर कितने रह रहे हैं, मतलब ऐसा आपने एक एनालिसिस भी करना है। तो आपको अंदाज़ा वैसे लग जाए कि ये प्रोडक्ट चल जाएगा। और अभी तो Amazon दिखाता भी है, अगर एक प्रोडक्ट की यूनिट पर मंथ फिफ्टी से ज़्यादा है तो सामने भी नज़र आता है कि ये प्रोडक्ट सेल हो। तो आपने आ, अपने आप को इन चीज़ों के अंदर ज़हन तौर पर आ, नहीं डालना है, क्योंकि ये लोग आधे टूल्स वगैरह बेचते हैं बहुत ज़्यादा। तो हाँ, हीलियम टेन आपको कभी कभी काम आएगा, ये नहीं है कि नहीं आने वाला है, लेकिन जितना आप मैनुअल उसको देखो, एक मुख्तलिफ एंगल से प्रोडक्ट को देखोगे तो आपको अंदाज़ा हो सकता है कि ये प्रोडक्ट चल सकता है कि नहीं। अगर इसमें सेलर ज़्यादा है, उसका बी एस आर ऊपर नीचे जा रहा है, तो ये इसकी निशानियाँ हैं ना, यही से तो हम प्रेडिक्ट करते हैं कि ये प्रोडक्ट चलने वाला है। वो कम कम हो ज़्यादा हो, वो अगर इसका B S R one thousand के नीचे है तो ऑब्वियसली वो ज़्यादा बिक रहा है। ठीक है इजहार? हाँ देखो हीलियम टेन है, लेकिन हीलियम टेन फिर भी इतना एक्यूरेट नहीं है अभी तक। आप मैनुअल जो तरीका है हीलियम टेन से क्या होगा कि आप जो कुछ मतलब जिस तरह आप इस्तेमाल करते हैं वहाँ आपने क्राइटेरिया देना है, आपको कुछ प्रोडक्ट आएंगे वन हंड्रेड प्रोडक्ट, टू हंड्रेड प्रोडक्ट, जितने भी शॉर्ट लिस्ट करेगा आपके लिए, फिर आपने जाके मैनुअल तरीके से उसको ट्रैक करना है। आप हीलियम टेन से प्रोडक्ट को फाइनलाइज नहीं कर सकते हो कि बस जी अभी इसको मैं, और ये करोगे तो नुकसान की तरफ ही जाओगे।
इसमें
नहीं नहीं, यहाँ नहीं होता। यहाँ ईग्रो है और हीलियम टेन, ये दो टूल्स इस्तेमाल होते हैं, लेकिन हीलियम टेन अभी बेहतर है ईग्रो से। यहाँ यहाँ अभी तक कोई एल एल सी आपको नहीं चाहिए इसी स्टेज में। यहाँ हम ई कॉमर्स लाइसेंस लाइसेंस लेते हैं, यहाँ होता है बस अभी जो मेरे पास है वो हम ई कॉमर्स का लाइसेंस लेते हैं जिस पे हम बिज़नेस कर सकते हैं आप प्रोफेशनली, और और चीज़ें भी कर सकते हैं, बैंक अकाउंट और ये। लेकिन आप लोगों को अभी ज़रूरत नहीं है, तो अभी तक तो आप अपनी आईडी के ऊपर ही प्रोफेशनल अकाउंट चला रहे हो, चला सकते हो। एमिरेट्स देखो, ये अब्दुल हमीद एक लड़का है, उसका नंबर मैं मेंशन करूँगा आपको। आपका एमिरेट्स आईडी चाहिए और कुछ वहाँ के थर्ड का जो प्रोवाइडर है, जो पायनियर और इस तरह कुछ है, क्योंकि मैंने कुछ पाकिस्तान से ख़ुद किया नहीं है, तो वो एक्सपर्ट है उसमें, आपके लिए अकाउंट वो क्रिएट करेगा, मुश्किल नहीं।
जब आप जब आप करप्शन करते हो, नाम सही नहीं बता रहे, तो फिर तो गलती आपकी है ना।
नहीं नहीं यार
हम्म हम्म, तो नाम आपका अपना है और जीमेल दूसरा शो। एनीवे वो हो जाएगा, मुश्किल नहीं है, आपके साथ नंबर शेयर करेंगे। हम्म हम्म, ठीक है। लिहाज भाई अच्छा आदमी है यार। हम्म, जी। ठीक है, वो बस जो डिटेल देंगे अकाउंट क्रिएट करेंगे, डिटेल क्लियर नहीं होगा तो फिर तो नहीं होगा ना। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। हमाद ने सुन लिया, हमाद हमज़ा आपका जवाब दिया अब्दुल हमीद साहब ने, आपका हेल्प करेगा, ठीक है।
सर यहाँ पे
हाँ वो ग्रुप है ना, वो आपके साथ शेयर करेंगे, आप फिर ऐड हो जाएंगे, मुश्किल नहीं है। ओके, और कोई सवाल है? सबको क्लियर हुआ? मतलब जो मैंने पढ़ाया आप लोगों को कुछ दिक्कत तो नहीं है पढ़ाने में? मेरा कोई स्टाइल तो अच्छा नहीं है तो मैं उसको चेंज करूँ आपके लिए? बस मैं तो कोशिश किया जितना सिंपल तरीके से समझाऊं ताकि आपको समझ आ जाए। ठीक है, बस बस आ, बस मैं कोशिश कर रहा हूँ जो मैं मैंने ख़ुद किया वो आपके साथ शेयर करता हूँ, क्योंकि मैंने कोई ऐसी डिज़ाइन भी नहीं किया हुआ इन चीज़ों को, जिस तरह ज़्यादातर लोग उनको स्लाइडें बनाते हैं वो, बस मैंने आप just for the sake of easily understanding ये स्लाइड मैंने थोड़ा हल्का फुल्का बनाया है, लेकिन मैं बताता वही हूँ जो मैं ख़ुद करता हूँ डेली। ओके जी, ओके जी, वाइंड अप करते हैं इंशाल्लाह। फिर नेक्स्ट क्लास के लिए आपको फिर मैं नोटिफिकेशन दे दूंगा कि कब क्लास होगा। कोशिश करेंगे हफ्ते में दो क्लास करते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल उसको फाइनल नहीं हुआ है, ठीक है। यहाँ हमारा स्केड्यूल थोड़ा बहुत टफ होता है, आ, मैं मेरा अपना बिजनेस भी होता है, एकेडमी में इंस्टीट्यूट में भी जाना पड़ता है, तो इस वजह से मैं उसको देखता हूँ कैसे मैं अरेंज करूँ उसको, ठीक है।
इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करेंगे, ठीक है। Okay, thank you, thank you. Okay जी, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम। Thank you, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।